नमस्कार दोस्तों, किसी भी देश की आर्थिक, सामाजिक, नैतिक प्रगति में महिलाओं का योगदान किसी भी रूप में कम नहीं आंका जा सकता और निश्चित रूप से भारतवर्ष की प्रगति में महिलाओं का योगदान अतुलनीय रहा है, अतुलनीय है और अतुलनीय होगा। तो आज के इस वीडियो के थ्रू दोस्तों, महिलाओं के लिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट कैसे करें वो, यानी फाइनेंशियल मैनेजमेंट ऑफ वीमेन कैसा किया जाए, इस टॉपिक को लेकर के आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूं। तो दोस्तों, कवरेज क्या है आज की इस वीडियो के? Why financial management for women is a must, where should investment be made, महिलाओं को अपने पैसे को इन्वेस्ट किधर करना चाहिए, how to manage the investments, उन्हें अपने इन्वेस्टमेंट्स कैसे मैनेज करने चाहिए, और क्या ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं दोस्तों जो उन्हें अपने इन्वेस्टमेंट के संदर्भ में ध्यान रखने चाहिए। मेरी इस वीडियो का एक पक्ष ये इसलिए भी है सर क्योंकि नोटबंदी के समय बहुत सारी महिलाओं का पैसा जो कि किसी न किसी रूप में उन्होंने घर में कैश बचा रखा था, वो बैंकों में या उनके हाथ से चला गया। मैं मान लेता हूं सर कि वो पैसा आज की डेट में बैंक में पड़ा है या वो अपनी कमाई से, अपनी अर्निंग से या परिवार चलाते चलाते उनके द्वारा की गई बचत से आज भी कुछ पैसा बचा रही हैं जिसका उन्हें इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है। तो उस इन्वेस्टमेंट की दृष्टि से सर इन प्रश्नों का उत्तर जानना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों, मेरी नजर में why financial management for women is a must, number one, to plan for future needs और एक्सपेंसेस, क्योंकि जैसा मैंने अपनी मां को हमारे परिवार की प्रगति में सहायक होते देखा है कि किस प्रकार से उन्होंने परिवार की नैया को कभी भी डगमग डोली तो उसको डगमग होने से बचाया, तो वो उनकी फाइनेंशियल प्लानिंग थी, उनकी फ्यूचर प्लानिंग थी कि किस प्रकार से उन्होंने फ्यूचर नीड्स को प्लान करने में सपोर्ट किया, और ये भारतवर्ष की सभी महिलाएं करती हैं। To protect family from unforeseen events, कि कभी-कभी सर परिवार में किसी प्रकार की कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए जो हमने नहीं सोची हो, तो उस प्रकार उस समय में महिलाएं किस प्रकार से फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन भी कर सकती हैं। To take care about the children's education and to support economic upliftment of self as well as family. अब यहां दोस्तों मैं ये बात कर रहा हूं कि वेयर शुड इन्वेस्टमेंट be made, यानी महिलाएं अपने इन्वेस्टमेंट्स किधर कर सकती हैं जो उनके पास में सरप्लस बचता है, चाहे उनकी कमाई से, चाहे उन्होंने घर खर्च में कुछ कटौती करके अपने पास कोई सरप्लस फंड इकट्ठे किए हों। तो मेरा सबसे पहला सजेशन है सर आपके लिए, please open your saving bank account. सबसे पहले आप अपना सेविंग बैंक अकाउंट खुलवाएं।
उसके बाद में सर फिर आप जो आगे के इन्वेस्टमेंट में जो सजेस्ट करने जा रहा हूं आप उनके बारे में विचार कर सकती हैं। जैसे you may think about making a fixed deposit with a bank, कि आपके जो भी पचास हजार लाख की एक मिनिमम फिक्स्ड डिपॉजिट जरूर होल्ड करके चलें सर, बीइंग अ फीमेल, ताकि आपको कभी भी जरूरत पड़े तो आपके हाथ में एक लिक्विडिटी क्रिएट हो। आप हो सकता है अगर हर महीने बचत करने की आदी हैं तो आप रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट भी खोल सकती हैं। पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट ये एक बहुत महत्वपूर्ण खाता है जो एक लंबी अवधि पंद्रह साल के लिए खोला जाता है। तो मैं महिलाओं को ये भी सजेस्ट कर सकता हूं सर कि वो अपना एक पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट खोलने की भी सोच सकती हैं, क्योंकि इस अकाउंट में जो भी ब्याज आता है वो जनरली एग्जाम्प्ट होता है। आप म्यूचुअल फंड भी ले सकती हैं सर। म्यूचुअल फंड दो तरीके से हो सकता है। क्योंकि ये वीडियो मैं स्पेसिफिकली महिलाओं के लिए बना रहा हूं तो मेरे लिए सर वर्ड यूज करना गलत होगा, मैं मैडम वर्ड बोलूंगा, मिस वर्ड बोलूंगा कि मैडम आप म्यूचुअल फंड की ओर भी ध्यान दे सकती हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहती हैं तो आप म्यूचुअल फंड्स की ओर भी मुड़ सकती हैं। किसी म्यूचुअल फंड एडवाइजर के थ्रू मंथली एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार जो आपकी पॉकेट अलाउ करे, आप एक सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के रूप में अपना लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट शुरू करें। अगर आप थोड़ा सा फाइनेंशियल मार्केट में रुझान रखती हैं या आपके पास अच्छे कंसल्टेंट है तो आप शेयर्स या डिबेंचर्स में भी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकती हैं। इंश्योरेंस पॉलिसी एक बहुत महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन है आपका आपके परिवार के प्रति। मैं ये मानता हूं सर कि भारतवर्ष में मैंने देखा कि महिलाओं के केस में इंश्योरेंस प्लान्स जनरली कम लिए जाते हैं। मैं ये बोलता हूं सर, अगर आप अर्निंग वीमेन हैं आप जरूर इंश्योरेंस प्लान लीजिए, और अगर आप अर्निंग वीमेन नहीं हैं तो भी सर आप कोई ना कोई प्रकार का एंडोमेंट प्लान जिसमें आप धीरे धीरे अपनी बचत करती रहें और लॉन्ग टर्म में आपको एक पर्टिकुलर इंश्योरेंस का मोटा पैसा मिल जाए, ये प्रोडक्ट है जो बड़े काम के हैं। आप निश्चित रूप से सर कोई हाउस प्रॉपर्टी भी अपने नाम खरीदने के विकल्प पर विचार कर सकती हैं। और साथ ही दोस्तों, क्योंकि महिलाएं कहीं ना कहीं गोल्ड में इन्वेस्टमेंट में भी रुझान रखती हैं, क्योंकि वो उनके किसी वार त्योहार पर सर पहनने के भी काम में आता है और कहीं ना कहीं फैमिली की किसी पर्टिकुलर कंडीशन में गोल्ड भी सर किसी प्रकार से कन्वर्ट किया जा सकता है कैश में। तो सर आप गोल्ड के बारे में भी मैडम आप विचार कर सकती हैं और साथ ही साथ आप गोल्ड ईटीएफ के बारे में भी सोच सकती हैं। गोल्ड ईटीएफ क्या एक हल्का सा आइडिया देता हूं कि जिस प्रकार से आप सीधे गोल्ड में यानी मेटल खरीदते हैं तो आपको रिस्क रहता है उस मेटल को होल्ड करने का, उसको मेंटेन करने का। आप इसकी जगह एक म्यूचुअल फंड है, गोल्ड के म्यूचुअल फंड्स चलते हैं सर, उनमें भी आप धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करके अपनी वेल्थ को जो गोल्ड के प्रपोर्शनेट वैल्यू में बढ़ती जाए उस प्रकार से आप अपनी धनराशि को एक सुरक्षित तरीके से बढ़ाने का प्रयास यहां पर कर सकती हैं।
अब यहाँ मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लेकर के आया हूँ, how to make and manage the investment, कि आप अपने इन्वेस्टमेंट को कैसे करेंगी और कैसे उनको मैनेज करेंगी। तो मैं यहाँ पर बोलूँगा कि आप try to study the material regarding risk and return statement of an investment option. Being a female, है ना, मेरे लिए ये भी जरूरी है कि मैं ये समझूं कि मेरे सामने अगर कोई इन्वेस्टमेंट प्रपोजल आया है तो क्या मैंने उस इन्वेस्टमेंट प्रपोजल के रिलेटेड रिस्क और रिटर्न से संबंधित जो कागजात हैं या जो जरूरी जानकारी है वो मैंने गैदर कर ली है, ताकि मेरा डिसीजन ऐसा ना हो कि कल मेरे मूल पर रिस्क हो। Review your investment at every year end at least. मेरा महिलाओं को इस वीडियो के थ्रू ये सजेशन है सर कि आप जो भी इन्वेस्टमेंट करती हैं आप अपने इन्वेस्टमेंट को समय-समय पर संभालते रहिए, उसको इन्वेस्टमेंट को करके भूलिए नहीं। ये इन्वेस्टमेंट करने के कुछ मूलभूत सिद्धांत हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। Try to make investment according to the time horizon. आप जो इन्वेस्टमेंट करती हैं उस इन्वेस्टमेंट को मैडम आप एक टाइम हॉरिजन के हिसाब से, अच्छा मैं ये 5 साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रही हूँ, 10 साल के लिए कर रही हूँ, 15 के लिए कर रही हूँ, 20 साल के लिए कर रही हूँ, आपके लिए इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव और टाइम हॉरिजन सेट करना बहुत जरूरी है। Keep on reading the relevant updates on investment options from time to time. ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है जो मैं आपकी नॉलेज में लाना चाहता हूं कि जो इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस जो होते हैं इन पर समय-समय पर मार्केट में बहुत सारे अपडेट्स आते रहते हैं कि अब ये चेंजेस हो गए, इंटरेस्ट रेट बढ़ गई, इंटरेस्ट रेट घट गई, शेयर मार्केट में ये चेंजेस होता है। मेरा आपको सजेशन है कि एक सजग महिला के रूप में आप इन बातों पर भी निश्चित रूप से समय-समय पर विचार करें ताकि आप अपने इन्वेस्टमेंट्स को प्रॉपरली मैनेज कर सकें। कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैं महिलाओं के लिए इस वीडियो के थ्रू बोलना चाहता हूं, like see are you liable to file income tax return और नॉट। क्या आप इनकम टैक्स रिटर्न भरने के लिए लाइबल हैं, और यदि हाँ तो आप टाइमली अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरती हैं? तो आप मेरे को पूछेंगे कि भाटिया जी आप बताइए कब हमारे को रिटर्न भरने की लाइबिलिटी है। मेरा सिंपल सजेशन है, आप ये मोटा-मोटी बात मेरी मान के चलिए कि अगर आपकी एक साल की वार्षिक आय, चाहे आप बुटीक चला रही हैं, चाहे आप ट्यूशन सेंटर चला रही हैं, या चाहे आप कोई और व्यावसायिक गतिविधि कर रही हैं, या आप किसी प्रकार से इंटरेस्ट इनकम या रेंटल इनकम कमा रही हैं, अगर वो इनकम साल की 2.5 लाख रुपए आयकर प्रावधान के अनुसार जो कैलकुलेट की जाती है उससे ज्यादा है तो आप रिटर्न भरने के लिए प्राइमा फेसाई लाइबल है। Avoid depositing too much cash in your saving bank account. मेरा इस वीडियो के थ्रू महिलाओं को यह सजेशन है सर कि आप अपने खाते में कैश डिपॉजिट, ज्यादा कैश डिपॉजिट करने से बचें। हाँ, अगर आप कोई व्यवसाय करती हैं तो मेरा सजेशन है आप अपना करंट अकाउंट खोलें, उसमें कैश जमा कराएं, नहीं तो ज्यादा कैश जमा कराना आपको आयकर विभाग के दृष्टि से कहीं ना कहीं परेशान कर सकता है। If you are doing a business, open a current account. जैसा मैंने पहले बोला, अगर आप बिजनेस कर रही हैं तो आप अपना करंट अकाउंट जरूर खोलें। Consult the consultant and ask him the question. अब वो कंसल्टेंट आपके कोई भाई हो सकते हैं, आपके कोई मित्र हो सकते हैं, आपके पतिदेव हो सकते हैं, आपके लिए एक कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट, फाइनेंशियल कंसल्टेंट हो सकते हैं जो आपको आपके इन्वेस्टमेंट्स को सही तरीके, तरीके से मैनेज करने में सहयोग कर सकता है। अंत में मैं ये मानता हूं कि ये वीडियो किसी न किसी रूप में आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करने में, अपने इन्वेस्टमेंट्स को मैनेज करने में, कुछ रूपरेखा बनाने में या मार्गदर्शन करने में सफल रही होगी। यदि आपके कुछ स्पेसिफिक क्वेरीज हों तो आप मुझे लिख सकती हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी किसी पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट रिलेटेड कोई क्वेरी होगी तो उसका जवाब जरूर दे पाऊं। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद और आपकी वीरता को, आपके कंट्रीब्यूशन को सलाम।